आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। अगले चार महीने सीबीआई, ईडी और आईटी के निशाने पर होगा विपक्ष, मनोज झा। कांग्रेस ने राहुल गांधी की यात्रा का बदला नाम, अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा होगा इसका नाम। भगवान राम पर NCP नेता जितेंद्र आव्हाड ने की विवादित टिप्पणी, फिर मांगी माफी, बोले राम हमारे दिल में है। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। अगले चार महीने सीबीआई, ईडी और आईटी के निशाने पर होगा विपक्ष, मनोज झा। पटना राष्ट्रीय जनता दल के सांसद और राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज झा ने मंगलवार को भाजपा पर जोरदार निशाना साधा। उन्होंने दावा करते हुए कहा कि अगले तीन से चार महीने तक ईडी, इनकम टैक्स और सीबीआई के निशाने पर विपक्ष होगा। इसकी पुख्ता तैयारी कर ली गई है। पटना में एक प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए झा ने कहा कि हमें कभी तराजू पर तौल कर लाभा लहानी की राजनीति नहीं की है। जो पलड़ा भारी दिखे वही चले जाओ। मैं पुख्ता जानकारी दे रहा हूं, हमें अधिकारियों ने ही इसकी जानकारी दी है। भाजपा का विरोध करने वाले नेताओं पर कार्रवाई की तैयारी हो रही है, उन नेताओं की फाइल भी निकल चुकी है। झा ने कहा कि भाजपा राजनीतिक तौर पर नहीं जीत सकती, इस कारण ऐसा करती है। भाजपा का वास्तविक चाल, चरित्र और चेहरा यही है। ये जांच एजेंसियां भाजपा का विरोध करने वाले को उलझाए रखना चाहती है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। कांग्रेस ने राहुल गांधी की यात्रा का बदला नाम, अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा होगा इसका नाम। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर कांग्रेस ने तैयारियां शुरू कर दी है। इस क्रम में आज कांग्रेस मुख्यालय में महासचिवों, प्रभारियों, पीसीओ अध्यक्ष और सीएलपी नेताओं की बैठक हुई। इस बैठक में लोकसभा चुनाव की तैयारियां और राहुल गांधी की यात्रा पर भी चर्चा हुई। इसके साथ ही राहुल गांधी की यात्रा के नाम को भी बदला गया है। चौदह जनवरी से शुरू होने वाली इस यात्रा का नाम भारत जोड़ो न्याय यात्रा होगा। इससे पहले इस यात्रा नाम भारत न्याय यात्रा दिया गया था। इस बात की जानकारी कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने दी है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा, राहुल गांधी जी के नेतृत्व में कन्याकुमारी से कश्मीर तक चार हजार किलोमीटर लंबी भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई थी। भारत जोड़ो यात्रा ने पूरे देश का माहौल बदल दिया था और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में नई ऊर्जा भर दी थी। ये यात्रा पार्टी और देश के इतिहास में मील का पत्थर साबित हुई। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर।
भगवान राम पर NCP नेता जितेंद्र आव्हाड ने की विवादित टिप्पणी, फिर माफी मांगी, बोले राम हमारे दिल में है। NCP शरद पवार गुट के नेता डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड ने भगवान राम पर दिए गए विवादित बयान के लिए माफी मांगी है। उन्होंने कहा कि राम हमारे जुबान पर नहीं बल्कि हमारे दिल में कभी भी इतिहास को उद्ध्वस्त नहीं करता। भगवान राम हमारे प्रभु है। मैंने कल कहा था भगवान राम मांसाहारी थे। मुझे विवाद को बढ़ाना नहीं है, लेकिन मैं वाल्मीकि रामायण में कुछ पंक्ति है, उसमें क्या लिखा है वो नहीं पढ़ूंगा। जिसको पढ़ना है पढ़ ले। कई पब्लिकेशन ने उसे लेकर छापा है। वाल्मीकि रामायण के बारे में किसी को हस्तक्षेप है तो बताए। मैं कोई भी बात बिना अभ्यास के नहीं बोलता हूँ। यह अभ्यास की महत्व नहीं है, लोग भावना को महत्व देते हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर किसी का दिल दुखा है तो मैं माफी मांगता हूँ, खेद व्यक्त करता हूँ। उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि जिसके पास लॉजिक नहीं होता है वो इस तरह से काम करते हैं। अरे वो हमारे राम है, सबके राम है, और उन्होंने 14 साल वनवास किया है। राम हमारे जुबान पर नहीं बल्कि दिल में है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app से डाउनलोड करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।